दोस्तों सौपन लोग की दुनिया में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में भगवान शिप को देखना भगवान शिप को देखने की विविन अवस्थाओं के बारे में हम चरचा करेंगे दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे आने वाली वीडियो आफ तक पहुंस के तो चलिए दोस्तों चलते हैं जानते हैं भगवान शिप को सपने में देखने का आर्थ होता है और सभी सब्यतने ये सपने किस और संकेत करते हैं दोस्तों सपनों की दुनिया एक जादूई दुनिया से कम नहीं है हम इस दुनिया में वहे कर सकते हैं जो वास्विक दुनिया में नहीं कर सकते यहां तक कि हम सपने में खुद को वास्वी जीवन के सपने को सच होता भी देख सकते हैं कहने का मतलब यह है कि सपना देखना एक चमतकार जैसा है तो आज का हमारा टोपिक है सपने में देवो के देव, महादेव, भगवान शीप या भुलेनात को देखना जैसे कि भगवान शीप के नाम से ही हिर्दे पवित्र हो जाता है उसी तरह उनका सपना देखने पर भी हमारी जिंदगी से दुख दूर हो जाते हैं भगवान शीप का सपना देखने के बाद हमारे दिल में एक तरहे की प्रसनिता फैल जाती है और हमें यह एसास होता है कि यह सपना आने का अवश्य ही कोई न कोई विशेश कारण है जादतर यह सपना उन्हें आता है जो भगवान शिप के भगत होते हैं या भगवान शिप के काफी प्रिये हैं यदि आपने सपने में भगवान शिप को देखा है तो यह अत्यांती शुख सपना होता है तो दोस्तों भगवान शिप से उनके सपनों में ही दिखाई देते हैं जो भगवान शिप के भगत होते हैं अगर ऐसा सपना कोई देखे तो उसके उपर भगवान शिप की अश्रिम क करना चाहिए दोस्तों मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि भगवान शीफ को देखने पर अगर कोई व्यक्ति उनकी भक्ति प्रेम करे तो आने वाले समय में भगवान शीफ उसे मौक्ष दे देते हैं और भगवान शीफ जीवन भर उसका साथ नहीं छोड़ते इसलिए अगर आ देवे कहा जाता है वो स्रिष्टी के सनहार करता है शीफ का अर्थ कल्यारतारी माना गया है लेकिन वे हमेशा ले और प्रेले दोनों को अपने अधीन किये हुए हैं यदि भगवान शीफ ने सपने में आपको दर्शन दिये हैं तो इसका मतलब है कि या तो आप उनके भग तो मेंसे कुछ ऐसी किस्मत वाले होते हैं जिने उन्हें दर्शन होते हैं यदि आपने सपने में शिबजी जी को देखा है या शिबजी को दर्शन किये हैं तो आपको खुश हो जाना चाहिए क्योंकि ये सपना 38 शुप सपना माना जाता है यदि आप इन दिनों किसी बड विवारिक मामलों की हो, कैरियर से जुड़ी हो, विवाहिक हो या फिर व्यक्तिगत हो. क्योंकि शिब जी से ही सभी तरह के बुरे दोशो, बुराईयों और कश्टों का अंत हो जाता है. जहां शिब है, वहां सुखी संसार है. तो दौस्तों सपने में शिब जी जी को देखना आपके बुरे समय का अंत होने के और संकेत करता है. और साती आपको कैई तरह के सांसारिक सुखुकों भी प्राप्ति होती है. कुल मिलाकर सपने में शिब जी जी को देखना अत्य preparedness शुब और लाबकारी माना गया है. दोस्तो सपने में भगवान शिप की मूर्ति देखना कैसा होता है दोस्तो स्वापन जोति शास के नुसार यह सपना एक बहुती अच्छा सपना माना गया है स्वापन जोति शास के नुसार यदि कोई व्यक्ति अपने सपने में भगवान शिप की मूर्ति देखता है तो उसके आने वाले समय में उसे प्रचुर मात्रा में धन की प्राप्ति होती है उसे उसके कारियों में सफलता की प्राप्ति होती है उसके परिवार में खुश्य आती है और उसके जीवन में पॉजिटिव एनरजी का संचार होता है दोस्तो ऐसा सपना देखना बहुती शुप सपना माना गया है ऐसा सपना अगर कोई जातक देख ले तो उसके लिए यह सपना बेहदी अच्छा सपना है इसके लावा दोस्तो यदि आप सपने में भगवान शीप की पूजा करते हुए देखते हैं तो इसका क्यारत होता है तो दोस्तो सौपन जोतिशास के नुसार यह एक पहाती अच्छा सपना माना गया है अगर कोई जातक अपने सपने में भगवान शीप की पूजा करते हुए खुद को देखता है तो उसके आगे आने वाले समय में उसकी सभी मनोकामना तूर होने वाली है उसकी सभी परेशानिया दूर होने वाली है उसका आने वाला समय शुभ होने वाला है दोस्तो ऐसा सपना अगर कोई जातक देखता है तो उसके उपर भगवान शिप की असीम कृपा होती है तो दोस्तो ऐसा सपना देखना बहुती शुप सपना माना गया है यह सपना देखने के बाद आपको भगवान शिप की पूजा अर्चना कर देनी चाहिए क्योंकि शिप जी की आप पर प्रक्रिपा बनी हुई है उन्होंने आपके लिए खुशियों के रास्ते खोल दिये है या यूं कहें कि आपके लिए सुप समय की शुरुआत हो चुकी है वही दोस्तों यदि आप सपने में शिवलिंग देखते हैं यह सपना वीव सुपन जोतिशास के अनुसार बहुती शुप संकेत देने वाला सपना माना गया है इस सपने का आर्थ है कि आप पिछले ज़न में भगवानशिप के भक्त थे अब आपकी साभी समस्याओ के खत्म होने का वक्त आ गया है आपको जल्दी तरक्की होने वाली है यह श्मिलने वाला है वही दोस्तो यदि आप सपने में भगवानशिप का मंदिर देखते हैं तो इसका क्यारत होता है दोस्तो अगर आपने भगवानशिप का मंदिर देखा है तो यह बहुती शुप सपना है इसका मतलब है कि आपकी जिन्दिगी में चल रही सारी परिशानिया खत्म होने वाली है दोस्तों यदि आपने सपने में शिप जी जी का मंदिर देखा है तो इसका मतलब है कि आप पर भगवान शिप की किरपा बनी हुई है उन्हेंने आप पर किरपा बरसा दी है यह सपना आपके जीवन में positive energy का संचार करता है आपके जीवन से परिशानियों को खत्म करता है हर तरह की बिमारियों से छुटकारा मिलता है और आपके हर मनों कामना पूर्ण होती है सपने में भवानशिप का मंदिर देखना काफी शुप माना गया है यदि यह सपना किसी जातक ने देखा है जो शादिशुदा है तो इसका अर्थ बदल जाएगा शादिशुदा व्यक्ति का सपने में भवानशिप के मंदिर देखने का अर्थ यह है कि आपको जल्दी संतान की प्राप्ति होगी और यही सपना एक बीमार व्यक्ति देखता है तो उसकी सारी बीमारिया खत्म हो जाएगी वही दोस्तो यदि आप सपने में भवान शिप का त्रशुल देखते हैं तो इसका क्या आर्थ होता है तो दोस्तो सपने में त्रशुल दिखना भी एक शुप संकेत माना गया है इसका मदलब है कि आपकी सभी कश्ट दूर होने वाले हैं सपने में शिवलिंग देखना या सपने में सफेश शिवलिंग देखना भी उतना ही शुप है जितना सपने में शिव जीजी को देखना इस सपने का फलवी वैसा ही होता है जैसे कि सपने में शिव जीजी को देखने से मिलता है सपने में शिवलिंग देखना पिछले जन्म का संकेत देता है यानि आप पिछले जन्म में शिव भगते एक ओर जहां सपने में शिवजी को देखने के से दुखो का अंत होता है वही शिवलिंग को देखने से आपके समय, अच्छे समय की शुरूआत होती है यदि आपने सपने में खुद को सिवलिंग पर जल चड़ाते देखा है तो यह सपना बताता है कि यदी वह जल सावाने जल है तो इसका मतलब है जल दी आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है यह आपके सुखी और सम्रिज जीवन की ओर इशारा करता है साथ ही साथ अच्छे समय का मतलब कुछ और भी हो सकता है लेकिन जादातर मामलों में सपने में शिवलिंग को देखने का मतलब आर्थिक सुधार से होता है यानि आपको अचानक कहीं से धन प्राप्त हो सकता है और यदि आपका धन कहीं लंबे समय से अटका हुआ है तो इवहे भी आपको जल्दी मिल सकता है पुल मिलाकर यह सपना आपको आगे आने वाले समय में बहुत सारा आर्थिक लाप दे सकता है यदि आपने सपने में शिवजी को तार्णफ करते हुए देखा है तो दोस्तों स्वपन जोतिशास के अनुसार इसका भी फल वैसा ही फल प्राप्त होगा जैसे की शिवलिंग देखने का होता है यह भी मुश्किल समय के अंत और धन की प्राप्ति के और इशारा करता है वही दोस्तों यदि आप सपने में शिवलिंग पर दूट चड़ाते हुए खुद को देखते हैं तो इसका क्यारत होता है इसलिए ये सपना देखने के बाद आपको तुरंद मंदे जाकर शिवलिंग पर दूद चड़ा कर दीपक लगाना चाहिए क्योंकि शिवजी अपने भक्तों के हर मनुकामना पूरी करते हैं हम पर उनकी क्रपा बनी हैं और हमें भी उसके लिए उनकी पूजा करना अनिवारे होता है यति आप सपने में गंगा जल चड़ा रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपके अध्यात बिक्ता में रूची बढ़ेगी सपने में शिवजी को डमरू देखते हैं तो दोस्तों यह एक पवित्र सपना माना गया है डमरू ध्वनी का प्रतिक है इसका मतलब है कि आपके जीवन में पॉजिटिव पॉजिटिविटी आईई और पॉजिटिव एनरजी का संचार होगा तो दोस्तों यह था मतलब पवान शिव से जुड़े है सपने का उम्मिद करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी ऐसी ही जानकारी के लिए बने रही है हमारे चैनल सोल जर्नी से मिलते हैं आपको नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्षकार दोस्तों